वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही दवाओं से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें। मैं ram prakash prajapat एक बार फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल फ्री Concept में। आज से पहले इस चैनल पर आपको फार्मेसी से जुड़ी हुई सिर्फ एकेडमिक जानकारी मिलती थी, जिसमें हम क्वेश्चन आंसर और चैप्टर्स के बारे में डिस्कस करते थे। लेकिन आपकी काफ़ी डिमांड के बाद मैंने ये निर्णय लिया है कि इस चैनल पर एकेडमिक जानकारी के साथ साथ में दवाओं की प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में भी आपको बताऊं, जैसे दवाइयाँ क्या-क्या होती है, डॉक्टर उन्हें किस-किस Brand Name से लिखते हैं तथा उनको किस-किस इंडिकेशन में दिया जा सकता है। तो दोस्तों चलिए हम आज बात कर लेते हैं paracetamol के बारे में। दोस्तों paracetamol एक प्रकार की NSAID यानी कि Non steroidal Anti inflammatory की श्रेणी में आने वाली दवा है। अगर हम इसके अलग-अलग Dosage Form देखें तो ये टेबलेट फॉर्म में, सिरप फॉर्म में, इंजेक्टेबल फॉर्म में व आईवी इन्फ्यूजन फॉर्म में अवेलेबल रहती है। दोस्तों अगर हम इसके uses को विस्तार से जानें तो आप paracetamol नाम से ही जान गए होंगे कि इसका प्रयोग बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है, चाहे वो वायरल Fever हो, टाइफाइड Fever हो, मलेरिया का बुखार हो या फिर चिकनगुनिया का बुखार हो, या किसी भी कारण से बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया हो तो इन सभी बढ़े हुए तापमान को कंट्रोल करने में paracetamol first choice of drug है। दोस्तों Antipyretic प्रॉपर्टी के अलावा ये Analgesic की प्रॉपर्टी भी रखती है, यानी जब कभी भी सिर दर्द हो, कमर दर्द हो, बदन दर्द हो या किसी भी कारण से चोट लग गई हो और दर्द हो रहा हो तो इसे लिया जा सकता है। दोस्तों अगर हम paracetamol के Brand Name की बात करें तो माइक्रोलैब्स की Dolo, ग्लेक्सो यानी जीएसके की Calpol, इप्का की Pacimol, ग्लेक्सो को ही Crocin, सिप्ला की Paracip, रेनबैक्सी की Doliza और एबोट की Malidens, Dolopar माइक्रोलैब्स की और अन्य कई पॉपुलर ब्रांड इंडियन मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों अगर हम इसकी डोज यानी खुराक के बारे में बात करें तो इसका निर्धारण रोगी के वजन के आधार पर सबसे उपयुक्त माना जाता है। इसकी डोज 15 मिलीग्राम पर किलोग्राम पर डोज से लेकर अधिकतम 1 ग्राम पर डोज रहती है। दोस्तों इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार प्रति 4 घंटे या 6 घंटे के अंतराल से दिया जा सकता है। इस दवा को मैक्सिमम 60 मिलीग्राम पर किलोग्राम प्रतिदिन तक दिया जा सकता है, यानी इसे 4 ग्राम प्रतिदिन से ज़्यादा नहीं दिया जाना चाहिए।
दोस्तों, paracetamol tablet के बारे में एक विशेष बात यह है कि ये टेबलेट प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है, यानी ये प्रेगनेंसी में अगर महिला को बुखार हो तो लो डोज में कभी भी दी जा सकती है और ये बच्चों के लिए भी एकदम सेफ ड्रग है। दोस्तों, अगर हम paracetamol के एडवर्स इफेक्ट के बारे में बात करें तो ये बिल्कुल कम है। कभी-कभी ये स्किन पर दाने कर सकता है या फिर इससे जी मचलाने जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, जिसे मेडिकल लैंग्वेज में नोजिया कहते हैं। दोस्तों, इसके मेजर एडवर्स इफेक्ट है हिपेटोटॉक्सिसिटी व नेफ्रोटॉक्सिसिटी, यानी लीवर व किडनी पर ये टॉक्सिसिटी उत्पन्न करता है। दोस्तों, ये टॉक्सिसिटी इसके बहुत अधिक मात्रा में एक साथ लेने पर या फिर लंबे समय से लगातार लेने पर हो सकती है। दोस्तों, इसकी टॉक्सिसिटी का मुख्य कारण है इसका metabolite N acetyl parabenzoquinone imine. और दोस्तों, इसकी टॉक्सिसिटी का एंटीडोट है एन एसिटाइल सिस्टीन, यानी कि जब कभी भी इसकी ओवरडोज हो उसके आठ घंटे के भीतर एन एसिटाइल सिस्टीन को आईवी रूट से दिया जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी थी paracetamol tablet के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें व इसको शेयर करें जिससे किसी और के भी ये काम आ सके। और इसके अलावा आप किसी दवा के बारे में उसके यूजेज, side effect आदि जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, जिससे कि आपकी डिमांड के अनुसार मैं वीडियो बना सकूं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।